तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने call back event अपना पूरा कंप्लीट कर लिया है और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि सबसे आसानी से आप लोग अपना कॉल बैक कैसे कंप्लीट कर पाओगे। तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना, वीडियो जरा सा भी मिस मत करना। जैसे कि आप लोग यहाँ पर आओगे और यहाँ पर आने के बाद आप जाओगे यहाँ पर नीचे और थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा एक नया सेक्शन कॉल बैक का। तो यहाँ पे आपका जो call back event है वो चलने वाला है 25 तारीख से 29 तारीख के बीच में। तो आप इसको 25 से 29 के बीच में कंप्लीट कर सकते हो। अब इसको कंप्लीट करने के तरीके क्या क्या हैं, तीन तरीके हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि सात लोगों को यहाँ पर कॉल बैक करना है और मैं आपको बड़ी ही ज़्यादा आसानी से बता दूंगा, समझा दूंगा कि आखिर इसको कंप्लीट कैसे करना है। लेकिन यहाँ पर जो इसका जो मेन रिवॉर्ड है ये वाला, ये आप यहाँ पर देख लो, ये है यहाँ पर एक लूट बॉक्स जो कि देखने में कुछ इस तरीके का लग रहा है और ये काफ़ी अच्छा है और आपको बड़ी ही ज़्यादा आसानी से मिल जाएगा क्योंकि आपका भाई आपको ये दिलाएगा। तो सबसे पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो भाई। और यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब जैसे कि आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे तो सबसे जो पहला तरीका होने वाला है वो मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वो बंदे आपको दिखेंगे जो कि यहाँ पर सेवन दिन से ज़्यादा हो गए हैं, सेवन डेज से ज़्यादा हो गए हैं, जो जिन्होंने लॉगिन नहीं किया है, तो वो बंदे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर उनतीस उनतीस दिन हो गए हैं बंदों ने लॉगिन नहीं किया है गेम को, और आपको इन्हीं बंदों को यहाँ पर इन्वाइट करना है, कॉल बैक इन्हीं के साथ यहाँ पर आप लोग कंप्लीट कर पाओगे। तो यहाँ पर इन्वाइट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। जैसे कि मेरे पास यहाँ पर व्हाट्सअप है, मैं व्हाट्सअप पे इन्वाइट करना चाहता हूँ किसी बंदे को, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने उसको भेज दिया इन्विटेशन, और वो जैसे बंदा इस लिंक के ऊपर करेगा क्लिक और यहाँ पर क्लिक करने के बाद वो ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देगा और ज्वाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद वो सीधा अपने गेम पे चला जाएगा। अब जो उसका गेम है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा, वो अपना गेम ओपन कर लेगा। गेम को ओपन करने के बाद उसके साथ यहाँ पर क्या होने वाला है, कैसे कैसे उसको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आपका जो कॉल बैक है वो कंप्लीट कराना है और उसको भी यहाँ पर लूट बॉक्स मिलेगा। तो ये कैसे करना है आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख लो। वो जैसे कॉल बैक वाले सेक्शन पर जाएगा तो यहाँ पर आपकी जो यूआईडी है वो पहले से यहाँ पर पड़ी हुई मिल जाएगी और यहाँ पर जो कंफर्म का ऑप्शन है उसके ऊपर उसको कर देना है क्लिक, और जैसे वो यहाँ पर कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देगा तो यहाँ पर ऐड का जो ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर उसको कर देना है क्लिक, और जैसे वो ऐड के ऊपर क्लिक कर देगा तो आपका जो एक कॉल बैक है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। ये हुआ हमारा पहला तरीका कॉल बैक कंप्लीट करने का। अब यहाँ पर क्लेम के ऑप्शन के ऊपर उसको कर लेना है क्लिक, तो उसको भी यहाँ पर एक लूट बॉक्स जो है वो यहाँ पर मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से एक कॉल बैक आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जैसे हम लोग बढ़ेंगे आगे तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ दूसरा तरीका आखिर क्या होने वाला है कॉल बैक को कंप्लीट करने का। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने यहाँ पर मेन आईडी पे और आपको मैं दिखा देता हूँ कि मेरा जो एक कॉल बैक है वो आखिर कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पर हम लोग आते हैं नीचे और नीचे आने के बाद जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा जो एक कॉल बैक है वो यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर इसको कर देते हैं हम लोग कट और कट करने के बाद सीधा चलते हैं दूसरे तरीके के ऊपर कि दूसरे तरीके से हम लोग कैसे कॉल बैक कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो प्रोफाइल वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक और जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर जो आपकी यूआईडी है इसको यहाँ से कर लेना है कॉपी और यहाँ से कॉपी करने के बाद आपको ये जो पूरा अपना गेम है इसको कर देना है कट। तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ कट और इसको कर देता हूँ लॉग आउट और लॉग आउट करने के बाद मेरा जो गेस्ट अकाउंट है मैं उसके ऊपर चला जाता हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले हम लॉग आउट कर देते हैं इसको और गेस्ट अकाउंट के ऊपर यहाँ पर चले जाते हैं। और जैसे ही हम लोग गेस्ट अकाउंट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि गेस्ट अकाउंट को आपको कर लेना है लॉगिन और लॉगिन करने के बाद जैसे कि आपका गेस्ट अकाउंट खुल जाएगा, जो कि आपने सात दिन से ज़्यादा हो गए उसको नहीं खोला हुआ है तो। और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है कि आपको इवेंट वाले सेक्शन पे चले जाना है और वहाँ पे जाने के बाद आपको अपनी जो यूआईडी है वो यहाँ पर कॉल बैक वाले सेक्शन पे जाके यहाँ पे डाल देनी है। तो मैं यहाँ पर अपनी जो यूआईडी मैंने कॉपी की थी वो यहाँ पर कर देता हूँ पेस्ट और पेस्ट करने के बाद यहाँ पर ओके कर देता हूँ और यहाँ पर जो कंफर्म का ऑप्शन है उसके ऊपर मैं कर देता हूँ क्लिक। और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये पूछेगा कि ये आपका दोस्त नहीं है, क्या आप फिर भी इसको ऐड करना चाहते हो, और फिर भी आप इसका कॉल बैक कंप्लीट करना चाहते हो, तो आपको कर देना है कन्फर्म। और कन्फर्म करने के बाद आपका जो दूसरा कॉल बैक है वो यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो जाएगा। तो ये है दूसरा तरीका हमारा जो कॉल बैक कंप्लीट करने का। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि आप जो तीसरे तरीके से कैसे कॉल बैक कंप्लीट कर सकते हो वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा और मैं अपने जो सारे कॉल बैक हैं मैंने उनको कैसे कंप्लीट किया वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो जो मेरा तीसरा कॉल बैक है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर कंप्लीट होने जा रहा है। मैंने अपनी जो तीसरी आईडी है जो कि यहाँ पर सेवन डेज से ज़्यादा हो गए लॉगिन नहीं हुई है, उसके ऊपर मैंने क्लिक करके उसको ओपन करके यहाँ पर जो तीसरा कॉल बैक है वो यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब जो तीसरा तरीका होने वाला है वो आप लोग पूछोगे कि भाई तीसरा तरीका आखिर कौन सा होने वाला है, तो मैं आपको बता दूं कि तीसरा तरीका ये है कि जो आपके फ्रेंड वगैरह हैं उनसे बोल देना है कि आप भाई मेरा जो कॉल बैक है अपनी यूआईडी दे देनी है। एक तो उनके पास आपकी यूआईडी होगी ही, तो आपको उनसे बोल देना है, गेम वाले जो फ्रेंड हैं या अदर ऐसे भी कोई फ्रेंड हैं उनसे यहाँ पर बोल देना है कि भाई मेरी यूआईडी कॉपी कर लो और उसके बाद जाके अपने जो कॉल बैक वाले सेक्शन पे उसको पेस्ट कर दो, अपना जो गेस्ट अकाउंट है उसको ओपन करके। या फिर आपके बहुत सारे ऐसे भी दोस्त होंगे जिन्होंने अभी तक यहाँ पर सात दिन से ज़्यादा हो गए उन्होंने गेम लॉगिन नहीं किया है, तो उनसे भी आपको बोल देना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरे तीन जो कॉल बैक हैं वो अभी के अभी यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं आपके सामने। और उसके बाद मैं और भी जितने कॉल बैक हैं मैं वो कंप्लीट करता हुआ चला जाऊँगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है आप लोगों से कि मेरा जो सेकंड चैनल है उसका लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको ज़रूर से जाके आप सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि भाई व्यूज़ बहुत ज़्यादा कम आ रहे हैं और मैं वीडियो अपनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनाने की कोशिश कर रहा हूं और बनाता भी हूं और सारे जो इवेंट हैं उनको भी मैं कंप्लीट करके आपको दिखाता हूं। तो इस वजह से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर जाके चैनल को सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ भाई। मेरे सेकंड वाले चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, जिससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिले और उसमें आपके लिए कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं ला सकूँ, जिससे आपको और भी ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो यहाँ पर आप लोग जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि मेरे जो आगे के जो कॉल बैक हैं मैं उनको भी यहाँ पर कंप्लीट करता हुआ चला जा रहा हूँ। अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है call back event complete करने में, तो मैंने आपको बताया है कि जो पहला तरीका है वो आपको लिंक शेयर करके करना है। जो दूसरा तरीका है यहाँ पे उसको क्या करना है कि आपको जो अपनी यूआईडी है वो कॉपी कर लेनी है और आपको भेज देनी है अपने दोस्तों को, या तो फिर यह करना है आपको कि यहाँ पे आपको अपनी यूआईडी कॉपी करके अपने गेस्ट अकाउंट पे चले जाना है और वहाँ पे जाने के बाद आपको अपनी यूआईडी पेस्ट कर देनी है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर कंफर्म कर देना है और कंफर्म करने के बाद आपका जो कॉल बैक है वो कंप्लीट हो जाएगा। वैसे तो यहाँ पर जो मेन रिवॉर्ड है वो आपको तीन ही कॉल बैक कंप्लीट करने पर मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तीन कॉल बैक तो आप बहुत ही ज़्यादा आसानी से कंप्लीट कर सकते हो यहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से मैंने जैसे कि कंप्लीट किया है, एक कॉल बैक तो आपका अपनी ही आई गिफ्ट आईडी से हो जाएगा, जो दूसरा और तीसरा कॉल बैक है वो अपने आप फ्रेंड की मदद से यहाँ पर कंप्लीट कर पाओगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पर लास्ट वाला जो कॉल बैक है वो यहाँ पर कंप्लीट करके अपनी जो मेन आईडी है उसको ओपन करके आपको तुरंत दिखाता हूँ यहाँ पे कि आखिर मेरा कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है। और हाँ भाई, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर से सेलेक्ट कर देना। जो मेरा जो लास्ट वाला कॉल बैक है वो यहाँ पर कंप्लीट होने जा रहा है। उसके बाद हम खोलते हैं अपनी जो मेन आईडी और उसको खोलने के बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आखिर जो मेरा कॉल बैक है वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है। और हाँ, वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दो, आपके दोस्तों के साथ भी ये वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि उनको भी पता लगना चाहिए कि कैसे यहाँ पर कॉल बैक कंप्लीट किया जाता है। और यहाँ पर आपको भी फ़ायदा होगा और आपके दोस्तों को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ पर वो लोग देखेंगे तभी तो आपका कॉल बैक यहाँ पर कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो ये है मेरी मेन आईडी जिसको मैंने कर लिया है ओपन। और ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पर नीचे, और नीचे जाने के बाद आप लोग जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर सेवन के सेवन यहाँ पर कॉल बैक जो इवेंट हैं, जो कॉल बैक करने थे मुझे, वो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करो। आपके भाई का चैनल है, हम हमेशा आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाते रहेंगे। तो फिर भाई हम आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.